नमस्ते विलकम टो ग्रेटिम फेशन आज हम यह खुबसरत डिजाइनर जाकेट बनाने वाले हैं विद पोटली नेक तो यहाँ पर मैंने नेक की और पोटली नेक बनाये हैं और इस जाकेट की सबसे बड़ी खास बात यह है कि यह रिवर्सेबल है यानि कि यह जाकेट आप दोनों साइड से पहन सकते हो तो यह मैंने दो कलर में दो पैटन में बनाया हुआ है यहाँ पर मैंने फैबरिक के दो पैटन ले हुए हैं अंदर के साइड में यहाँ पर मैंने दूसरा पैटन डाला हुआ है जो कि हम इस साइड से भी जाकेट को पहन सकते हैं यहाँ पर आ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और हमें सपोर्ट कीजेगा और जिन्हों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका धन्यवाद और साथ ही मैं आप बेल के बटन पर भी क्लिक कीजेगा ताकि यह वीडियो से यह मैं अपलोड करती हूँ इसके नोटिफिकेशन इस दो अलग-अलग एक-एक मिटर के कपड़े लगेंगे यहां पर मैंने दो अलग-अलग पैटन के एक-एक मिटर के कपड़े लिए हुए हैं और यहां पर मिसाथ ही मैंने यहां पर डोरी बना के रखी हुई है जो कि हमें जकेट के लिए इसका यूज होगा और यहां पर हम नेक में portly buttons लगाने वाले हैं तो मैंने यहाँ पर portly buttons तयार करके रखे हैं इस video की link मैंने description में दे दी है portly buttons किस तरह से बनाते हैं तो चलो हम शुरू करते हैं सबसे पहले हमें यहाँ पर हमारा जो body का pattern है उसकी जरुद होगी जो भी कुर्ती के लिए आप body का pattern बनाते हो drafting pattern वो आपको यहाँ पर use होगा और यहाँ पर बस हमें west तक ही इसके measurement की जरुद होगी तो यहाँ पर west में dart है अगर आप dart नहीं लेना चाहते हैं west में तो बस आप west का 1-4 प्लस losing half inch या 1-inch losing रखके marking कीजिएगा यहाँ पर मेरा dart है अगर आप नहीं लेना चाहते हो तो कोई दिकत नहीं है यहाँ पर मैं dart ले रही हूँ अब यहाँ पर बस हमें west तक ही इसको cut करना है तो जहाँ पर हमारी west line है west line के नीचे half inch extra लेना है seam allowance के लिए और यहाँ पर half inch नीचे लेकर हम इस pattern को cut कर देते हैं जो भी हम कुर्ती के लिए या हमारे outfits के लिए जो pattern बनाते हैं drafting का बस वही हमें यहाँ पर use करना है west line तक अब मैं यहाँ पर west line तक इसे cut कर देती हूँ यहाँ पर dart नहीं लेना चाहते तो आप dart को skip कर सकते हो यहाँ पर back neck close रखना है यानि के back neck मैंने यहाँ पर डेरी इंच लिया हुआ है और उसे के according यह measurements डाले हुए है अब देखो यह west line के नीचे half inch seam allowance रखकेर मैंने cut किया अब यहाँ पर हमें धोड़े changes करने है तो इसलिए मैं यहाँ पर neck है थोड़ा deep रखोंगी front का यहाँ पर मैं 8,8 या 9 inch आप रख सकते हो यहाँ पर मैं 8 inch front का neck रख रही हूँ और यहाँ पर जो broadness है neck width की वो भी मैं थोड़ा सा बढ़ा कर लेती हूँ front और back दोनों के लिए यहाँ पर neck width बढ़ा कर लेनी है क्योंकि यह jacket है तो कुर्ती के उपर पहना जाता है तो यहाँ पर थोड़ा सा हम broad रखेंगे neck और इसकी front का neck भी हम broad रखेंगे तो इस प्रकार back और front की neck की width भी हमने बढ़ा ली है अब यहाँ पर जो full burst के हमारी line होती है वहाँ पर आप 1-4 inch की gap रख सकते हो अगर आप नहीं चाहते जादा यहाँ पर full burst की line पर जादा gap नहीं चाहते तो आप 1 inch या half inch पर marking कीजिएगा तो यहाँ पर मैंने 1 inch पर marking किया अब neck line से होके सीधे नीचे तक जाएंगे हम उस point से इस प्रकर हमें यहाँ पर jacket का shape देना है यह shape सिर्फ front की और ही रहेगा back की और नहीं तो इस प्रकर मैंने यहाँ पर shape दे दिया नीचे के और भी आप थोड़ा सा इस प्रकर round shape दे सकते हो तो यह हमारा jacket का front side का shape हो गया हम यह अभी नहीं cut करेंगे हम यह बाद में cut करेंगे कपड़े के उपर सबसे पहले हम back का marking करेंगे उसके बाद हम front cut करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले 1 मिटर कपड़ा है हमारा यह और यहाँ पर मैंने इसे रख दिया अब जो यह pattern है बना हुआ हमारा मैंने यहाँ पर इसे folded side पर रख दिया हम सबसे पहले यहाँ पर back cut करेंगे तो यहाँ पर यह जो नेकविड बढ़ाई है यह मैं यहाँ पर cut कर देती हूँ folded side पर रख के back का cutting करेंगे यहाँ पर मैं आपको बता दूँ यह जो कपड़ा हमने लिया हुआ है यह हमारे जो old sarees होते हैं पुराने sarees होते हैं उसका यह पल्लू है तो इसी परकार मैंने दो saree के दो पल्लू यहाँ पर यूज किये हैं हमारे jacket के लिए तो यहाँ पर देखो हमने यह back का cutting पूरा कर लिया है उसके पाथ जो pattern है हमारा यहाँ पर हम front के लिए जो drafting किया था उसके according यह cut कर देते हैं इस परकार यह हम cut कर देंगे यहाँ पर neck की side cut की अब हम आम hole की side को cut कर देते हैं यह हो गया हमारा पूरा front का तयार अब हम front का pattern निकाल देंगे इस कपड़े में से यहाँ पर मैं इसे रख देती हूँ इस परकार और इसके according हम इसको cut कर देंगे अब यहाँ पर जो मैं आगे वाली side है front की वहाँ पर मैं थोड़ा सा sim margin रखा हुआ है और वही रख के मैंने cut किया है यह देखिए मैंने थोड़ा सा half inch आगे की तरप extra sim margin रखा हुआ है front side में और उसे cut कर दिया है बाकी मैंने कही पर भी sim margin नहीं रखा है जैसा pattern है उसे के according कट किया हुआ है तो यह cutting हमारा हो चुका है आप देख सकते हो मैंने इस side में front के आगे के side में half inch margin extra रख के cut किया है बाकी मैंने कही पर भी margin नहीं छोड़ा है इस प्रकार हमारा front और back दोनों का cutting यहाँ पर हो चुका है अब यह जो front और back का cutting हो चुका है same इसी प्रकार दूसरे कपड़े के उपर भी यह pattern हम निकाल देते हैं तो मैं यहाँ पर same इसी प्रकार यह pattern निकाल देते हूँ मैंने यहाँ पर निकाल दिये हैं आप देख सकते हो यह जो synthetic कपड़ा है मेरा दूसरा कपड़ा तो वो synthetic होने के कारण में यहाँ पर मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा लिया है स्टीचिंग करने के बाद मैं वो ट्रिम कर दूँगी और यहाँ पैटन इक दूसरे को अटैज करने से पहले मैं यहाँ पर अलग-अलग डार्ट ले लेती हूँ यह स्टीच करने से पहले हमें अलग-अलग डार्ट लेने है तो यहाँ पर मैंने ले लिये हैं डार्ट आप देख सकते हूँ यह बैक का पैटन है और बैक के पैटन में मैंने डार्ट ले लिये हैं यह एक साइड का कपड़ा है और यहाँ पर जो दूसरे साइड का जैकेट का बैक पाटन है वहाँ पर भी मैंने डार्ट ले लिये हैं तो अगर डार्ट लेना चाहते तो इस परकार अलग अलग लिजिएगा उसके बाद एक दुसरे के उपर बराबर से रख कर यहाँ पर आम होल की साइड में स्टीच लेनी है उसके बाद नेग की साइड में स्टीच लेनी है और इस साइड का आम होल भी स्टीच लेना है यानि कि दोनो साइड के आम होल में स्टीच लेनी है और नेक की साइड में स्टीच लेनी है देखो मैंने यहाँ पर जहाँ पर मार्किंग किया है वही पर स्टीच लेनी है ना कि हमीं shoulder के और stitch लेनी है और ना ही side में और नीचे के और stitch लेनी है बस हमें दोनों side के आमोल और neck में stitch लेनी है अब यहाँ पर front का भी देख लेते हैं front में भी मैंने dart ले लिए हैं एक side के pattern में dart ले लिए हैं उसी प्रकार मैंने दूसरे side का pattern जो है jacket का front का उसमें भी मैंने dart ले लिए हैं तो यह मैं एक दूसरे के ऊपर यहाँ पर रख देती हूँ सीधी side के ऊपर सीधी side में बराबर से यहाँ पर रख देती हूँ चुकि मैंने यह synthetic pattern है एक side का तो इसलिए मैंने यहाँ पर यह थोड़ा extra cut किया हुआ है क्योंकि यह stitch करते समय थोड़ा इधर उधर हो जाता है बाद में हम trim करेंगे तो यहाँ पर भी हमें कहाँ पर stitch लेने हैं हम देखेंगे यहाँ पर हमें front side का जो pattern है उसमें जो आगे की side है हमारे necky side उस side में stitch लेनी है नीचे की side में stitch लेनी है आम होल की side में stitch लेनी है बस हमें ये तीनी side में ही stitch लेनी है सेम उसी प्रकार दूसरे side का जो हमारे front का pattern है वही पर भी neck की side में stitch लेनी है नीची के और stitch लेनी है आम होल की side में stitch लेनी है तो यहाँ पर जहाँ पर marking दिखाया है वही पर ही stitch लेनी है बाके और नहीं स्टीच लेनी है यहाँ पर हमें साइड में और नेक में स्टीच नहीं लेनी है आप देख सकते हो यहाँ पर बस मैंने तीन जगा पर ही मार्किंग किया है तो shoulder में stitch नहीं लेनी, neck में stitch नहीं लेनी और side में भी stitch नहीं लेनी है तो यहाँ पर मैंने stitch ले ली है, stitch लेके मैंने trim भी कपड़ा कर दिया है नीचे की side का और यहाँ पर देख सकते हो आप यह हमारी dory है, dory को मैंने यहाँ से बीच में cut कर दिया ये दो सेम पीस मैंने यहाँ पर कर दिये डोरी के अब नेक की साइड से मैं यहाँ अंदर डालूंगी इस डोरी को और इसका एक नोग जो है इस तरह से मैं फ्रंट साइड में नेक की साइड में निकाल दूंगी पाहर नेक के एकदम नीची की और मैंने यहाँ पर इस नोग को निकालना है इस तरह से और पूरी डोरी हमें अंदर की तरफ डालनी है इस प्रकार यह डोरी को हम दोनों साइड में इसी तरह से सेम रखतेंगे रखने के बाद यहाँ पर मैंने आप देख सकते हो मार्किंग किया हुआ है क्योंकि हमें नेक की और पोटली बटन को अंदर की साइड में लगा देना है तो इस प्रकार portly button को हम रखेंगे यह देखे इस प्रकार रखेंगे portly button जो है अंदर की तरफ जाना चाहिए और उसका जो wasted cloth होता है वो बाहर आना चाहिए तो इस प्रकार हम रखते जाएंगे एक-एक करके यहाँ पर मैंने बड़े वाले portly buttons बनाये हैं आप अगर छोटे stitch करना चाहते हो तो छोटे भी कर सकते हो या अगर नहीं भी रखना चाहते portly buttons तो आप सीधी stitch वहाँ पर लगा दीजेगा तो यहाँ पर मैं portly buttons लगाना चाहते हूँ तो एक-एक करके मैं यहाँ पर portly buttons को नेक की साइड में इस तरह से अंदर डालके उसके उपर stitch लगाते जाऊंगी यह optional है अगर आप portly buttons नेक की साइड में नहीं लगाना चाहते तो आप नेक की साइड में सीधी stitch लगा दीजेगा और plane नेक भी रख सकते हो तो इस प्रकार एक-एक करके मैं यहाँ पर portly buttons अटेच कर दूँगी front के दोनों साइड के pattern में इसी प्रकार हम portly buttons को अंदर की साइड में इस तरह से रखेंगे और उसके उपर से stitch लगाते जाएंगे portly buttons किस तरह से बनाते हैं इसका video uploaded है और link मैंने description में दे रखी है इस प्रकार हम यह portly buttons एक-एक करके पूरे neck को जाइट करेंगे portly buttons लगाने के लिए आप side zipper foot यूज कीजेगा उससे finishing अच्छे आजाएगी अब यहाँ पर पूरे portly buttons हमारे stitch हो चुके हैं अब जो extra का कपड़ा होता है portly buttons का उसे हम cut कर देते हैं उसे पूरी तरह से cut कर देंगे इस प्रकार यह हमने पूरा extra का कपड़ा इसका निकाल दिया और इसी प्रकार मैंने दोनों front side के pattern में portly buttons को attach कर दिया है और extra का fabric भी निकाल दिया है अब यहाँ पर armhole की side में slit लेके जाना है पूरे दोनों front side के pattern में armhole की side में और neck के side में हम slit लगाएंगे और उसी प्रकार हम neck के नीचे जो है सिलाई लगाई हुई वहाँ पर भी slit लगा देंगे इससे क्या होता है जब हम इसे अंदर की side से fold करेंगे तो यह finishing के साथ fold हो जाएगा अब यह जो सिलाई margin है हमें इस तरह से अंदर की तरफ ढखेलते हुए इसको बाहर निकालना है और इसे आइन करके लेना है तो यह finishing के साथ हमारा यह seam जो है ली हुई पूरी अंदर की तरफ चली जाएगी और यह उपर से बिलकुल invisible दिखेगा seam इस प्रकार यह हमारे दोनों साइड के pattern हमें इसी प्रकार ready करने है यहाँ पर हमने निक्या और पोटली बटन्स लगाए हैं इस प्रकार यह दोनों pattern हमारे इस प्रकार ready हो जाते हैं जो हमने डोरी लगाए थी यहाँ पर यह देखिए आप यह इस तरह से अंदर की side में उसकी seam चली जाएगी इस प्रकार यह दोनों front के pattern ready हो चुके हैं अब जो यह side है side वह हम seam seam लगा देंगे यहाँ पर दोनों side के pattern एक दूसरी के उपर बराबर से रखते होएं यहाँ पर side में stitch लगा देंगे दोनों front के pattern को यह दोनों side को हमने stitch लगा दी हैं अब हम यह side में रख देते हैं और हम देखते हैं back का pattern यहाँ पर यह मेरा back का button है जो कि हमने मैंने आपको बताया था कहाँ पर stitch लगानी थी इसके armhole में और neck में बस armhole और neck में stitch लगानी है और यहाँ पर मैं slit लगा देती हूँ armhole और neck में यहाँ पर हमने stitch लगा दी है आम होल की side में और neck की side में और front जो नीचे और उपर के जो दोनों pattern है back के वो एक दूसरे को attach कर दिये हैं अब यहाँ पर जो front के pattern है हमारे वो हमें यहाँ पर लेने है इसे इस तरह से हम अंदर की side में डालेंगे यह हमारे back का pattern है और back के pattern के बराबर से हम अंदर की side में डालेंगे और जो shoulder है shoulder के और से उसे उपर खीचेंगे यहाँ पर हमें shoulder के और stitch लगानी है और यहाँ पर देखो side में यह बराबर से रखेंगे हम और इसे इस तरह से back का pattern हम नीचे कर देंगे अब यहाँ पर shoulder के और हमें खीचना है front का pattern दोनों shoulder यहाँ पर मिलाने है front और back के अंदर की side से इसी प्रकार इस side का भी pattern हम अंदर डालेंगे यहाँ पर मैं pin लगा देते हूँ ताकि यह shoulder अंदर की तरप न जाए इस side का भी front का pattern हम अंदर की तरप डालेंगे और यहाँ पर हमने shoulder में stitch नहीं लगाई हुई है तो यहाँ पर हम shoulder उपर की तरप निकालेंगे यहाँ पर हम शोल्डर के और स्टीच ले लेंगे, यहाँ पर हमें फ्रंट और बैक दोनों शोल्डर जोइंट करने हैं, जो कि हमने फ्रंट का शोल्डर अंदर की साइड से लिया हुआ है, यह दोनों शोल्डर हमारे यहाँ पर जोइंट हो गए, फ्रंट और बैक दोनों के, अब यहाँ पर हमें side में stitch लगानी है तो आप देख सकते हो अंदर के और हमारे front का pattern है इसे बराबर से हमें रखना है side में एकदम बराबर से match करते हुए हमें रखना है यह यह जो डोरी है यह अच्छे से अंदर की तरप डालेंगे ताकि stitching करते समय यह बीच में ना आए और यहाँ पर side में बराबर से यहाँ पर हमने रख दिया है front pattern उसके उपर यह बराबर से हम back का pattern इस तरह से ओड लेंगे और यहाँ पर हमें जितनी हमने seam margin ली है उसके according side में stitch लगा देंगे मैंने यहाँ पर 1 inch seam margin लिया हुआ था तो 1 inch बराबर से मैंने stitch लगा दी same उसी प्रकार दूसरी side में भी हम करेंगे बराबर से रखते हुए हमें यहाँ पर stitch लगा देनी है जिस तरह से वीडियो में दिखाया है उसी प्रकार आप बराबर से रखते हुए यहाँ पर stitch लगा दीजेगा seam margin के आपका जितना seam margin आपने लिया है 1.5 inch, 2 inch, 1 inch उसके according आप यहाँ पर stitch लगा दीजेगा अब यह stitch हमने side में लगा दी है अब हमारा नीचे का side खुला हुआ है back का तो यहाँ पर क्या करना है जो अंदर की तरफ front का pattern है उसे अच्छी तरह से अंदर की तरफ डाल लेंगे क्योंकि हमें back में नीचे की तरफ stitch लेनी है तो stitch के बीच में यह front का pattern नहीं आना चाहिए यहाँ पर 2 inch का बीच में gap चोड़ेंगे और यहाँ पर पूरा back की सिलाई लगाएंगे यहाँ पर देखो हम back के pattern में नीची की और सिलाई लगा रहे है इसके बीच में front का pattern नहीं आना चाहिए जो के अंदर की तरफ है 2 inch बीच में gap चोड़ना है देखो 2 inch मैंने यहाँ पर gap चोड़ा है और आगे की तरफ मैंने 9 उठा कर लिया है और मैं यह continue सिलाई करूंगी यहाँ तक हमने पूरी सिलाई लगा ली बस हमने 2.5 inch का gap पीच में चोड़ना है यह gap हमने यहाँ पर चोड़ा हुआ है अब जो gap हमने चोड़ा हुआ है वहाँ से हमें front के जो अंदर की तरफ दोनों pattern है उनको बाहर निकालना है धीरे धीरे करके इस तरह से यह front के दोनों pattern हम बाहर निकालेंगे धीरे धीरे करके इनको बाहर निकाल देंगे इससे क्या होगा हमारी जो सिलाई है पूरी बैक की वो पूरी तरह से अंदर की तरफ चली जाएगी और उपर की तरफ से ये पूरा इन्विजिबल दिखेगी सिलाई देखिए हमने यहाँ पर फ्रंट के दोनों पैटरन बाहर निकाल दिये हैं और आप देख सकते हो ये पूरे फिनिशिंग के साथ हमारा ये जैकेट की सिलाई अंदर की तरफ चली गई है और ये उपर की तरफ पूरा इन्विजिबल हो गई है शोल्डर के और भी, साइड के और भी, कही पर भी सिलाई हमें नजर नहीं आ रही और ये गाप है नीचे की तरफ, यहाँ पर हम ये दो इंच का गाप छोड़ा हुआ था उसको स्टीच लगा देंगे बस दो इंच या ढाई जितना के आप छोड़ा है वही पर ही सिलाई लगा दीजिएगा ये सिलाई हमने लगा दी और आप यहाँ पर देख सकते हो ये पूरा हमारा रिवर्सेबल जैकेट रेडी हो चुका है जो कि हम दोनों साइड से इसे पहन सकते है इस प्रकार ये हमारा हो चुका है यहाँ पर इस प्रकार हम नौट लगा देंगे डोरी की डोरी अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप अप्शनल है या पूरी डोरी लगाना और पोटली बेटन्स लगाना तो इस प्रकार ये हमारा डिजाइनर जाकेट रेडि हो चुका है इस साइड में भी आप इसे पहन सकते हो आप देख सकते हो यहाँ पर पूरी इन्विजिबल हो गई है हमारी सिलाई तो इस कारण आप इस साइड से भी इसे पहन सकते हो दोनों साइड से आप इस जाकेट को पहन सकते हो तो आपको टिटोरियल ये कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट के थूँ बता दीजेगा अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और अपने फ्रेंड्स के साथ या रिलेटीज के साथ इस वीडियो को सेर कीजेगा और वीडियो देखने के लिए